नाखून काले क्यों हो जाते हैं? ये कुछ ऐसे सवाल है, जो अक्सर लोगों के दिमाग में आते रहते हैं. कुछ लोगों में यहाँ परेशानी किसी चोट की वज़ा से भी हो सकती है. लेकिन जिनको कोई चोट ना लगे फिर भी नाखून काले हो जाए तो इसके गंभीर कारण भी हो सकते हैं. नाखून काले होने की वज़ा स्किन कैंसर की शुरुआत भी हो सकती है. स्किन कैंसर में भी हाथ या पैर के नाखून काले होने लगते हैं. जादातर लोगों के पैर में चोट लगने की वज़़ा से नाखून काले हो जाते हैं तो कुछ लोगों के नाखून काले होकर तूट भी जाते हैं नाखून के काले होने की कई वज़े होती है, कुछ मामलों में स्किन कैंसर की वज़े से भी नाखून काले हो जाती है नाखून काले होने की दूसरी सबसे बड़ी वज़ा फंगल इंफेक्शन को माना जाता है आईए जानते हैं नाखून काले होने के मुख्य कारणों के बारे में काले नाखून कहीं स्किन कैंसर तो नहीं नाखून में अचानक कालापन आने लगे या नाखून काला हो जाए तो कभी भी इग्नोर न करें Skin Cancer की शुरुवात हलके दर्ध के साथ नाखून में कालेपन के साथ हो सकती है Skin Cancer में Melanoma नाखून के नीचे वाले भाग में बढ़ने लगता है और धीरे-धीरे फैलने लगता है Skin Cancer के कारण अगर नाखून काला होता है तो हलका-हलका दर्ध हो सकता है कभी-कभी हलका-काला धबा शुरुआत में होता है, जो धीरे-धीरे बढ़ने लगता है Fungal Tonal Infection की वज़ा से नाखून काले हो जाते हैं कभी-कभी नाखून काले होने की मुख्य वज़ा Fungal Infection भी हो सकता है Athlete Foods जैसे Fungal Infection की वज़ा से भी नाखून काले पढ़ जाते हैं Fungal Tonal Infection की वज़ा से नाखून काले पीले, हरे, भूरे और काले हो सकते हैं इस तरह के कोई भी लक्षन दिखाई दे तो तुरंत डॉक्टर से संपर्ख करना चाहिए नाखून में चोट लगने की वज़ा से काले नाखून नाखून में अगर कोई भारी चीज से चोट लग जाती है तब भी नाखून काले पढ़ जाते हैं नाखून में चोट लगने की वज़ा से नाखून के नीचे रक्त की वाहिकाय फज जाती है और खून जमा हो जाता हो जो बाद में काला पड़ जाता है अगर आपके नाखून में कोई चोट लगती है तो इसे किसी डॉक्टर से दिखा कर जमा खून को निकलवा लेना चाहिए खून का लंबे समय तक जमा रहना भी ठीक नहीं होता है यह किसी नई बीमारी को भी जन दे सकता है जूते की वज़े से भी नाखून काले पड़ सकते है कई बार लोगों के नाखून खराब जूते की वज़े से भी काले पड़ सकते है खराब जूते की वज़े से नाखूनों पर दबाव पड़ता है जिसकी वज़ा से नाखून में खून जमा होने लगता है, जो बाद में काले पड़ जाते हैं। कई बार दोडने वाले लोगों में यह परेशानी हो जाती है। अगर आपके साथ भी ऐसा हो गया है, तो इसे किसी कुशल डॉक्टर से परामर्श के बाद ही कुछ करें।